दर्शकों नमस्कार, मैं हूँ रजनी और आप देख रहे हैं दूरदर्शन हिमाचल का कार्यक्रम खेल जगत। दर्शकों, हाल ही में पेरिस ओलंपिक्स 2024 का समापन हुआ है और अब पेरिस में ही 28 अगस्त से 8 सितंबर तक होने जा रहे हैं पैरालंपिक्स। क्या होते हैं पैरालंपिक्स, कौन आयोजित करता है, कौन हिस्सा ले सकता है और सबसे अहम सवाल, आज के समय में पैरालंपिक्स में भारत और हिमाचल की क्या स्थिति है। दर्शकों, दूरदर्शन हिमाचल के कार्यक्रम में आज हम जिस विषय पर बात करने वाले हैं वो है पैरालंपिक्स 2024 और हिमाचल। और इस बहुत ही खास विषय पर बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं बलवंत झौटा जी। झौटा जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका कार्यक्रम में।
नमस्कार।
दर्शकों, बलवंत जी के बारे में अगर हम आपको बताएँ तो आज के समय में इन्होंने बहुत सी जिम्मेदारी अपने कंधे पर उठा रखी है, लेकिन फिर भी कुछ अहम जानकारी अगर हम आपको दें परिचय में तो आज के समय में पैरा बैडमिंटन एसोसिएशन हिमाचल प्रदेश के ये चेयरमैन हैं, बैडमिंटन एसोसिएशन हिमाचल प्रदेश के पैट्रियन हैं, इन्होंने बहुत से सम्मान हासिल किए हैं, ये एक समाज सेवी हैं, शिक्षक हैं और सबसे बड़ी बात, एक ऐसे व्यक्ति हैं जिनके दिल में वो जज्बा है कि खेलों को महत्व दे, बढ़ावा दे और प्रोत्साहन दे। बलवंत जी, सबसे पहले तो आपसे यही जानना चाहती हूँ कि आपका ये सफ़र कहाँ से शुरू हुआ और आज आप कहाँ पर हैं?
रजनी जी, जैसे आपने बताया कि सर, सबसे पहले तो हम पेरिस ओलंपिक की अगर बात करें, पेरिस ओलंपिक अभी ख़त्म हुआ, उसके बाद 28 तारीख से हम वहाँ पर पैरा ओलंपिक गेम शुरू होने जा रही है। सबसे पहले मैं आपके माध्यम से DD Himachal की ओर से और प्रदेशवासियों को, देशवासियों को ओर से जो हमारे एथलेट पेरिस जा रहे हैं उनको शुभकामनाएँ देता हूँ। रही बात हमारी हमारी जर्नी एक छोटे से गाँव से शुरू हुई और आज यहाँ पहुँच गई, चलता रहे।
जी।
बस जुब्बल क्षेत्र का धार गाँव पड़ता है, वहाँ से मैं बिलोंग करता हूँ।
जुब्बल।
ऐसे ही छोटे छोटे स्टेप्स के साथ जर्नी शुरू की और आज पैरा ओलंपिक तक पहुँच गई।
जी दर्शकों, बलवंत जी की जो कहानी है वो बहुत ही प्रेरणादायक है। इनके सफ़र के बारे में तो हम जानेंगे ही, लेकिन अब जानते हैं कि पैरालंपिक्स क्या होता है और ओलंपिक्स और पैरालंपिक्स में क्या अंतर है।
रजनी जी, पैरालंपिक और ओलंपिक्स में कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं है।
जी।
एबल बॉडी के लिए ओलंपिक्स, इंटरनेशनल ओलंपिक एसोसिएशन जो जहाँ पे ओलंपिक्स का आयोजन करती है, वहीं पे स्पेशल एबिलिटी के लोगों के लिए पैरा ओलंपिक कमेटी के द्वारा वहाँ पे पैरा ओलंपिक आयोजित करवाए जाते हैं।
जी।
और पैरा ओलंपिक प्लेयर्स के लिए वही ट्रैक, वही शेड्यूल, वही सारे रूल्स और रेगुलेशन होते हैं जो एबल बॉडी के लिए होते हैं।
नियम कानून सब समान।
सारे नियम और कानून सबके लिए बराबर होते हैं।
जी।
हम ये कह सकते हैं कि एबल बॉडी के लिए और जो हमारे स्पेशल एबिलिटी के लोग हैं उनके प्लेयर्स के लिए, एथलीट के लिए भी वही नियम लागू होते हैं। इसीलिए पिछला जो ओलंपिक्स टोक्यो में हुआ था वहीं पे हुआ पैरालंपिक्स भी। आज जब अभी हमारा ओलंपिक्स पेरिस में ख़त्म हुआ तो 28 तारीख से वहाँ पे पैरालंपिक शुरू हो रहा है।
जी, और अगर हम लोग भारत के प्रदर्शन की बात करें तो भारत से कितने खिलाड़ी जाएंगे, किस तरह का प्रदर्शन रहा है, क्या बताना चाहेंगे आप?
2012 की अगर मैं बात करूं तो पैरालंपिक में मात्र एक मेडल था।
जी।
2016 में अगर मैं सही हूँ तो शायद पाँच मेडल थे। और इसी के साथ साथ 2020 में टोक्यो ओलंपिक्स में हमारे 19 मेडल थे। और ये मेडल का सिलसिला इसी तरह चलता रहा और आज 2024 में हमारा 95 जो एथलीट है वो पेरिस ओलंपिक्स में पार्टिसिपेट करेंगे पैरा के।
जी।
84 हमारा कॉन्टीजेंट जा चुका है कल।
अच्छा।
और जो पेरिस पहुंच चुका होगा अब, और पेरिस की हम ये समझ रहे हैं कि फ्रांस की धरती पे जो 8 सितंबर से पहले पहले भारत का, हिंदुस्तान का झंडा वहाँ फहराएगा। और मैं आपको इतना अश्योर कर देता हूँ पैरालंपिक कमेटी ऑफ इंडिया की ओर से, पैरा बैडमिंटन चेयरमैन के नाते और एक स्पोर्ट्स लवर और एजुकेशन के नाते कि इस अब की बार का जो नारा है, हमारे अध्यक्ष देवेंद्र झाझरिया जो हमारे हिंदुस्तान के पैरालंपिक कमेटी के अध्यक्ष है, उनका नारा है कि इस बारी की जो कमेटी का नारा है अब की बार 25 बार। हमारा ये नारा, ये हमारा मतलब हम 25 से ऊपर ही मेडल लाएंगे।
25 मेडल लाने हैं हमने। जी।
ये मतलब हम पूरा मान के चल रहे हैं कि इस वर्ष जो पैरालंपिक हमारा रहेगा उसमें कम से कम 25 मेडल तो हमारे आने चाहिए।
तो दर्शकों, दिल से दुआएं मांगना शुरू कर दीजिए। और दर्शकों, हम बताना चाहेंगे, जैसा कि हमने बताया था कि बलवंत जी का सफ़र भी बहुत अद्भुत रहा है और आज के समय में आप जो भी पदभार संभाले हुए हैं उसकी शुरुआत कहीं से हुई होगी। क्या है वो शुरुआत? आप स्कूल में खिलाड़ी भी आप रहे हैं, तो खेल से आपने ये पदभार संभाला, कहाँ से है ये सफ़र?
मैं स्कूल और कॉलेज में बैडमिंटन और क्रिकेट खेलता था। कॉलेज में क्रिकेट भी खेलता था, पर स्कूल में बैडमिंटन खेलता था और चेस खेलता था।
जी।
और उसके साथ साथ एजुकेशन हमने हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय से प्राप्त की और इसके साथ मेरे पेरेंट्स का, मेरे परिवार का मुझे हमेशा सहयोग मिला। मुझे मेरे पेरेंट्स का जो सहयोग मिलता था उसमें ये क्लियर कट था कि आप जो भी काम करें अपना हंड्रेड परसेंट दें।
जी।
उससे क्या हुआ कि जब हम विश्वविद्यालय में पढ़ने गए तो हमने देखा कि समय बदलता गया। दिन प्रतिदिन आप समझ सकते हैं कि हमारे टाइम स्पोर्ट्स में इतना कल्चर नहीं था। आज स्पोर्ट्स एक प्रोफेशन है और आज मैं ये कहना चाहूँगा मतलब प्रदेशवासियों और देशवासियों को कि हम स्पोर्ट्स को एक प्रोफेशन के रूप में भी चूज़ कर सकते हैं।
बिल्कुल।
पहले कुछ सिलेक्टेड सी फ़ील्ड होती थी कि हम आईएएस बन जाओ, एचएस बन जाओ, लेक्चरर बन जाओ, टीचर बन जाओ, ना खुदोगे हो गए खराब, मतलब अगर आप पढ़ोगे लिखोगे बनोगे नवाब, खेलोगे कूदोगे होगे खराब।
बिल्कुल। वो नारा जब खेलोगे कूदोगे बनोगे बनोगे खराब। जी। नवाब।
आज ये नारा गलत साबित हो गया है।
जी।
आप हिमाचल प्रदेश से देखिए कितने सारे खिलाड़ी है जो इंडियन टीम में जा रहे हैं। किसी भी टीम में आप देखिए, आज हमारे क्षेत्र की एक लड़की रेणुका ठाकुर देख लिए, इंडियन टीम, उसने अपने भाई की शादी में नहीं आई वो घर, वो पाकिस्तान के साथ और श्रीलंका के साथ मैच खेली थी। तो आप इससे बड़ी आप ये कह सकते हैं कि आज स्पोर्ट्स जो है बच्चों को फ़ोन से और आप नशे से, अगर हम बात करते हैं नशे की बात करते हैं, मतलब किसी भी प्लेटफॉर्म पे हम बात रोज़ बात करते हैं कि नशा फैल सकता है, तो आप बच्चे को पैशनेट करिए ना।
जी।
मेरा ये मानना है कि बच्चे को अगर आप पैशनेट कर देंगे स्पोर्ट्स के प्रति तो बच्चा दिन भर मतलब एक एक तो डिसिप्लिन होगा, टीम स्पिरिट सीखेगा, उसके साथ साथ वो आगे बढ़ेगा और अपनी लाइफ को भी वो डिसिप्लिन मैनर में आगे करेगा।
बिल्कुल।
इसीलिए मेरी ये जर्नी ऐसी रही।
जी। तो हिमाचल के भी अगर हम संदर्भ में बात करें, उससे पहले हम ये बात करेंगे कि आज के समय में पैरालंपिक्स में अगर कोई खिलाड़ी भाग लेना चाहता है तो क्राइटेरिया क्या है, एज लिमिट क्या है और कैसे वो पैरालंपिक्स के लिए नाम दे?
एज लिमिट कोई नहीं है, कोई नहीं है, एज लिमिट कोई नहीं है।
एज लिमिट कोई नहीं है।
सीनियर में आप इसका क्वालिफाई करना पड़ता है, नेशनल खेलने पड़ते हैं, पहले आपको डिस्ट्रिक्ट खेलना पड़ता है, फिर स्टेट खेलना पड़ता है, फिर नेशनल खेलना पड़ता है। जब आप वहाँ मेडलिस्ट होते हैं, जब आपके पास मेडल होता है, और फिर आप इंटरनेशनल लेवल पे, नेशनल लेवल, इंटरनेशनल लेवल पे जब इंडिया को रिप्रेजेंट करते हैं, जब आपका वहाँ कोई मेडल आता है, तब कहीं आप क्वालिफाई करते हैं पैरा ओलंपिक के लिए।
जी।
रास्ता आसान नहीं है, परंतु नामुमकिन भी नहीं है। इसी के तहत मैं कह सकता हूँ कि हिमाचल प्रदेश का हमारा एक खिलाड़ी, एक ही खिलाड़ी है, मैं आपको कह सकता हूँ कि ओलंपिक्स में हमारा कोई प्लेयर नहीं गया था। हमारा इकलौता प्लेयर निषाद कुमार जो है, हाई जंपर है हमारा एथलीट, वो अभी पिछले टोक्यो ओलंपिक्स में भी गया था, जो कि सिल्वर मेडलिस्ट है। और हम पूर्ण आशा ही नहीं है बल्कि विश्वस्त है पूरे हिमाचल प्रदेश के देशवासियों से भी मैं गुजारिश करूंगा कि दुआ करें निषाद के लिए कि इस बार ये गोल्ड मेडल लेके हिमाचल आए और भारत के लिए, भारत का तिरंगा फ्रांस की धरती पे फहराए।
बिल्कुल, और हमारी भी पूरी मनोकामनाएं उनके साथ हैं, हमारी शुभकामनाएं उनके साथ हैं। आपने ये बताया हमें कि हिमाचल से एकमात्र खिलाड़ी पैरालंपिक्स के लिए जा रहा है।
क्या कारण कहते हैं कि जितने भी बड़े स्तर के खेल होते हैं उसमें हिमाचल के खिलाड़ी उतने नहीं हैं, हालाँकि हमारे खिलाड़ियों में जज्बा बहुत है।
रजनी जी, ऐसा नहीं आप कह सकते आज की डेट में।
जी।
आज हिमाचल प्रदेश का स्पोर्ट्स में प्रतिनिधित्व अगर आप देखें किसी भी गेम में, कभी आपने सोचा था कि जिला शिमला की लड़की इंडियन टीम में खेलेगी? आपने वो आप भी तो यहीं से आपने देखा नहीं है ना। आज निषाद गया है, उस लेवल पे कंपटीशन बहुत ज़्यादा रहता है, इंटरनेशनल लेवल पे फैसिलिटी की कुछ हमारी ज्योग्राफिकल कंडीशन ऐसी है। आप डिसेबिलिटी की अगर हम बात करें, ये जो स्पेशल एबिलिटी के लोग हैं, ये चंबा भरमौर से लेके किन्नौर से लेके पांगी से लेके ट्रेनों की कनेक्टिविटी भारत हिमाचल में कम है, तो उनको ट्रांसपोर्टेशन, उनको वहाँ पे फील्ड आप समझ सकते हैं, व्हील इसमें तो व्हील चेयर पे भी गेम्स होती है स्पेशल पैरालंपिक में, तो आप समझ सकते हैं।
अलग हैं। जी।
तो इसलिए अगर निषाद ने क्वालिफाई किया, अट्ठाईस स्टेट्स है भारत के अंदर, हर स्टेट काम कर रही है, हम भी काम कर रहे हैं, हमारी फेडरेशन काम कर रही है, हमारी एसोसिएशन का, हमारे लिए फ़ख्र की बात है कि ओलंपिक्स में हमारा एक खिलाड़ी है और हम ये अश्योर कर देते हैं और हम फ़ख्र से बोलते हैं कि 2024 के ओलंपिक्स में भी हमारा हिमाचल का बेटा पेरिस में हिंदुस्तान का झंडा फहराएगा और हमारे लिए भी फ़ख्र की बात होगी और आप लोगों के लिए भी फ़ख्र की बात होगी।
तो क्या आप ये कहना चाहते हैं कि थोड़ी सी भौगोलिक परिस्थितियाँ ऐसी है, लेकिन फिर भी समय के साथ साथ हमारे खिलाड़ी भी आगे बढ़ रहे हैं?
हाँ, भौगोलिक परिस्थितियों के साथ साथ हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर को भी आप कह सकते हैं कि हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर कम रहे हैं, हम लेट इन चीज़ों की ओर आगे बढ़े हैं। आपने पहले जो हमने बात की कि ये नारा होता था कि नहीं खेलना है, आज लोग खेल रहे हैं। और ये तो मतलब हम ये कह सकते हैं कि 2028 का जो ओलंपिक्स होगा, ये हमारा सपना है कि हिमाचल प्रदेश से कम से कम चार से पाँच खिलाड़ी, चार से पाँच एथलीट इंडियन स्क्वाड में हो, इस ओर हमारी फेडरेशन काम कर रही है।
जी, जिस तरह से आपने बताया कि हर चार साल के अंतराल में ओलंपिक्स पैरालंपिक्स होते हैं।
हाँ, हर चार साल के बाद ओलंपिक्स होता है। अभी जैसे मैं आपसे इसी में आगे अगर आप मैं बात करूँ कि हमारा मैं हमारा एक बैडमिंटन का बच्चा आ, अमन ठाकुर अभी युगांडा ओपन खेलने गया था, वहाँ पे वो बैडमिंटन में गोल्ड मेडलिस्ट है। मैं बैडमिंटन की बात इसलिए कर रहा हूँ, हिमाचल प्रदेश का पहला प्लेयर है जो कि गोल्ड मेडल लाया है, वो भी इंटरनेशनल लेवल पे।
जी।
जब इंटरनेशनल लेवल पे उसने मेडल लाया है, हम उम्मीद करते हैं कि अमन ठाकुर कुछ अच्छा उसको कोचिंग मिले, हम उसके जितनी कर पाएंगे। सरकार से भी डिमांड की है कि कुछ उसके लिए ऐसे कुछ दो चार प्लेयर है। मैं हमारे पास एथलेटिक्स है, एथलेट में सौरभ है, ये कुछ प्लेयर ऐसे हैं जिन पे अगर काम किया जाए, अगर आपने 2028 के ओलंपिक्स के बारे में बात करनी है ना, तो 2027 में नहीं करनी पड़ेगी, 2024 में करनी पड़ेगी।
बिल्कुल, वो तैयारी अभी से होगी।
उनके लिए अभी से प्रिपेयर प्रिपरेशन करनी पड़ेगी। जब वो प्रिपरेशन होगी मैम, तब जाके कहीं हम 2028 के ओलंपिक्स में यूएसए में कहीं हमारे मेडल आएंगे और हमारे बच्चे आगे होंगे।
जी।
इसके लिए मैं गुजारिश करूंगा कि गवर्नमेंट भी कुछ काम करे और फेडरेशन भी काम करे और प्लेयर को तो अपना हंड्रेड परसेंट देना, डेडिकेशन और डिसिप्लिन में रह के ही आगे बढ़ेंगे।
जी बिल्कुल बलवंत जी, आपने बहुत महत्वपूर्ण बातें हमें बताई है।
जब हम खिलाड़ियों की बात करते हैं तो फिजिकली वो फिट रहते हैं, बहुत सारी चीज़ें करते हैं, लेकिन इसी के साथ साथ मानसिक स्थिति भी बहुत ज़रूरी होती है। आप खुद राष्ट्रीय स्तर और अंतर्राष्ट्रीय स्तर के कोच रहे हैं, टीम मैनेजर रहे हैं। जॉर्डन ओपन किक बॉक्सिंग जब हो रही थी तब वहाँ पर आप बतौर टीम मैनेजर गए थे। इसके अलावा भी आपने बहुत से ऐसे टीम मैनेजमेंट की है, कोच रहे हैं। खिलाड़ियों की मानसिक स्थिति कैसी रहती है और इस समय 2024 पैरालंपिक्स के लिए कैसी मानसिक स्थिति मानसिक स्थिति तैयार है?
रजनी मैम, जब इंडिया को आप रिप्रेजेंट करते हैं ना तो दिल से एक अलग सा जुनून होता है।
जी, कि भारत की माटी के लिए।
और आप अगर जब तो टीम को मैनेज करने की कहीं बात आती है तो आपका पूरा फोकस ना वो तिरंगे की ओर होता है कि प्लेयर जो है ना, जब मतलब अंदर जाए तो हमारा तिरंगा दूसरी धरती।
बिल्कुल।
आपको मैं आपके दर्शकों और आपको बता दूँ, कभी-कभी सैनिक दूसरे की धरती पे तिरंगा फहराता है, सिर्फ प्लेयर ही है जो दूसरे की धरती पे तो अपना तिरंगा फहरा सकता है। इसलिए सलूट करना चाहिए हमेशा प्लेयर्स को कि जो हमारे इंडियन प्लेयर्स हैं वो कहीं भी जाके दुनिया के अंदर तिरंगा को जब ऊंचा करते हैं तो उनको सलूट करना चाहिए, उनकी डेडिकेशन को। जब मैं किक बॉक्सिंग में गया था तो हमारे टोटल 18 मेडल थे, पहली बार ही था वो, जिसमें कि 11 गोल्ड थे।
जी।
और मैं टीम मैनेजमेंट मतलब टीम मैनेजर के रूप में उसमें पार्टिसिपेट, टीम ने आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस थी और 32 कंट्रियों ने वहाँ पे भाग लिया था और वाकई उस बच्चों ने मतलब एक्स्ट्राऑर्डिनरी एफर्ट्स किया था उसके लिए तो मैं सैल्यूट करता हूँ मैं। 32 बार भारत का झंडा वहाँ पे लहराया गया और बहुत बड़ी बात थी।
लहराया है। जी, और दिल से हमारे जो जज्बात निकलते हैं, चाहे खिलाड़ी हम ना हो लेकिन हम दर्शक ही हो, लेकिन जो हम दिल से प्रेरणा ले रहे होते हैं और जो हम दिल से ब्लेसिंग्स दे रहे होते हैं वो अलग लेवल की होती है। अभी 2024 की अगर हम बात करें, आने वाला इवेंट है, इवेंट्स होते हैं पैरालंपिक्स में, स्पोर्ट्स होते हैं। 2024 में कितने इवेंट्स होने वाले हैं, कितने स्पोर्ट्स होने वाले हैं और भारत कितने में भाग लेने वाला है?
22 स्पोर्ट्स और 6 मतलब जो विंटर स्पोर्ट्स होते हैं, भारत अभी 11 में डिसिप्लिन में पार्टिसिपेट कर रहे हैं और 11 डिसिप्लिन के लिए हम क्वालिफाई हुए हैं, क्योंकि जब क्वालिफिकेशन होती है पैरालंपिक्स की उसमें हमारे 11 डिसिप्लिन के लिए हम क्वालिफाई हुए हैं और हमारे 95 के करीब हमारे एथलीट जाने, जो प्लेयर जाने, उनके साथ सपोर्टिंग स्टाफ, कोचेज, वो लोग एक्स्ट्रा है।
जी। जी।
मैं प्लेयर्स की आपको बात कर रहा हूँ। इसी में हम उम्मीद कर रहे हैं कि 95 से हमारा जो टारगेट है कि हम कम से कम अब की बार 25 बार, ये नारा लेके हम चले हैं। और आई होप कि 8 सितंबर को जब पैरालंपिक की क्लोजिंग हो तो हम कहीं ना कहीं विश्व में हमारा एक अच्छा स्थान मिले और हम मुझे अपने एथलीट एथलीट जो हमारे गए हैं उनसे बहुत उम्मीद है और बहुत उम्मीद है जो भारत जिस तरह से आगे बढ़ रहा है तो अच्छा करेंगे प्लेयर।
जी, बलवंत जी, खेलो इंडिया के बारे में भी हम काफ़ी सुनते रहते हैं और आप खुद खेलो इंडिया में एज आप कोच काम कर चुके हैं पैरा बैडमिंटन के लिए, तो खेलो इंडिया का कितनी भागीदारी रहती है ओलंपिक्स पैरालंपिक्स के खेलों में?
देखिए, आज वैसे तो जो स्पोर्ट्स है वो स्टेट गवर्नमेंट का इशू है।
जी।
जब हम बात करते हैं स्टेट गवर्नमेंट का ही टॉपिक है स्पोर्ट्स, परंतु इंडियन गवर्नमेंट ने जो खेलो इंडिया प्रोजेक्ट चलाया है या ये टॉप्स की स्कीम चलाई है, जिसके अंतर्गत हमारा निषाद भी आता है कि ओलंपिक्स प्लेयर्स के लिए, टॉप ओलंपिक प्लेयर के लिए वो कुछ पोडियम में डालते हैं, उसमें निषाद को पहला प्लेयर है हिमाचल प्रदेश का, उसको एक करोड़ पाँच लाख रुपया मिला है सेंट्रल गवर्नमेंट से, जिसके तहत वो प्रैक्टिस कर रहा है और तैयारियाँ कर रहा है ओलंपिक्स के लिए। वैसे ही खेलो इंडिया स्कीम है, उसमें हमारी जो है आ, कुछ प्लेयर क्वालिफाई जो हमारे नेशनल होते हैं, वहाँ से क्वालिफाई होने के बाद फर्स्ट आठ, किसी में फर्स्ट आठ और किसी में फर्स्ट सिक्सटीन को खेलो इंडिया में ये लोग मतलब साई की ओर से लिया जाता है। तो लास्ट टाइम मुझे मौका मिला था कि मैं खेलो इंडिया में as a coach Himachal Pradesh की ओर से मनीष राणा खेल रहे थे और मनीष राणा बहुत अच्छे खेले।
जी।
और मैं आपको इतना बता दूँ कि मनीष राणा अब भारत में फर्स्ट आठ में, तो आई होप कि जैसे मैंने आपको बताया कि बैडमिंटन में हिमाचल प्रदेश में बैडमिंटन, पैरा बैडमिंटन में 2028 तक, मैं आपको इतना आज कह देता हूँ मैं कि 2028 तक बहुत अच्छी खबर आने वाली है। मैं हिमाचल के वासियों को ये आश्वस्त करता हूँ, प्लेयर्स को भी और उनके पेरेंट्स को भी, कि हिमाचल बैडमिंटन, पैरा बैडमिंटन के लिए अच्छी खबर आने वाली है। हमारे पास शिवांग है लड़का, हमारे पास अमन ठाकुर जैसे प्लेयर है, ये उभरते हुए प्लेयर है।
जी।
शिवांग तो अभी अंडर सेवेंटी नाइनटीन खेला है, अंडर नाइनटीन प्लेयर है, और उससे उम्मीद है कि वो मतलब अगले दो सालों में नेशनल में कुछ अच्छा करें, हिमाचल के लिए मेडल लाएँ, उसी से वो खेलो इंडिया और उस स्कीम में आगे जाएँ।
जी, पैरालंपिक्स की तो हम बात कर रहे हैं, साथ ही अब मैं दर्शकों को ये भी बताना चाहूँगी कि बलवंत जी, आपके जो पुरस्कार हैं, जो सम्मानों से आपको नवाजा गया है, उनकी लिस्ट भी काफ़ी लंबी है। आपको हिमाचल Ratna award, हिमाचल achievers award, हिमाचल Gaurav award, humanitarian excellence award, ये सब अवार्ड मिले हैं। ये मैं चाहूँगी कि आप इनके बारे में भी हमारे दर्शकों को बताएं ताकि हमें, हम सबको प्रेरणा मिले।
रजनी जी, मुझे आज आप बता रहे हैं, ऐसा छोटे छोटे काम हुए हैं कि कभी किसी ने मुझे हिमाचल रत्न बोल, गौरव, हिमाचल रत्न दिया, हिमाचल गौरव दिया, ह्यूमैनिटेरियन एक्सीलेंस अवार्ड दिया। हाँ, मैं कुछ सोशल सर्विस करता हूँ, कुछ प्लेयर्स के लिए करता हूँ। ये सब डेस्टिनी का काम है। डेस्टिनी, मैं काम करता गया, डेस्टिनी मुझे आगे बढ़ाता गया। इसलिए मैं गॉड पे ज़्यादा विश्वास करता हूँ।
जी।
मैं कुछ ऐसे लोगों के लिए काम कर गया कि शायद उनकी दुआओं ने मेरे लिए काम किया।
या फिर ये कहें कि आप हाथों की लकीरों पर नहीं, अपने काम पर विश्वास रखते हैं?
हाँ, मैं आपको इस पे दो लाइनें ज़रूर बोलूँगा कि सीढ़ियों की ज़रूरत उनको है जिनको छत पे जाना है।
अच्छा।
सीढ़ियों की ज़रूरत उनको होती है जिनको छत पे जाना है। अपना तो मंजिल आसमान है, हम अपना रास्ता भी खुद बनाएंगे।
बहुत खूब, अद्भुत।
मतलब इस आदा अदा पे हम काम करते थे, इसी तरह हम काम करते गए कि हम मतलब लोगों के लिए काम करते गए, कुछ ना कुछ जुड़ता गया। हमने कभी ये नहीं सोचा मुझे क्या मिला क्या नहीं मिला, ये तो गॉड को पता है। परंतु इतना ज़रूर कह सकते हैं कि जो कुछ कर पाए सोसाइटी के लिए कुछ करने की कोशिश की है, वो चाहे शिक्षा का क्षेत्र है चाहे स्पोर्ट्स का क्षेत्र है।
आपको 2021 में ह्यूमैनिटेरियन एक्सीलेंस अवार्ड मिला था, उसकी क्या कहानी है?
हम्म, कोरोना काल था, कोरोना काल था।
जी बिल्कुल।
तो उस साल हम मतलब आप समझ सकते हैं बाहर क्या परिस्थितियाँ थी सबको है, उसके पीछे हमने क्या क्या काम किए, लोगों के लिए क्या किया, वो मैं कभी किसी प्लेटफॉर्म पे नहीं बोलता, उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा। जिन लोगों के लिए मैंने कुछ किया, शायद डेस्टिनी ने मुझे भेजा था, मैं एक माध्यम था, मैं उनके लिए कुछ कर पाया, किसी की लाइफ बची, किसी के लिए कुछ हुआ, ये डेस्टिनी ने चाहा था, मैं उसका माध्यम बना। मैं शुक्र करता हूँ भगवान का कि उसने मुझे इस लायक बनाया कि मैं किसी के लिए कुछ कर पाया। आज वो लोग सुखी है, खुश है, बच गए, दैट्स फाइन.
जी, आप पैरा बैडमिंटन एसोसिएशन हिमाचल प्रदेश के आज के समय में चेयरमैन भी हैं, तो चेयरमैन होने के नाते आज के समय में आपके सर पर क्या-क्या जिम्मेदारियां हैं, कंधे पर क्या-क्या जिम्मेदारियां हैं और आप किस तरह से उन्हें निभा रहे हैं, क्या-क्या कदम उठा रहे हैं, ये हमारे दर्शकों को बताइए।
हमारी जो पैरा बैडमिंटन और पैरा स्पोर्ट्स की एसोसिएशन है, वो एक मिलके बहुत अच्छा काम कर रही है। ललित ठाकुर हमारे जनरल सेक्रेटरी है पैरा स्पोर्ट्स एसोसिएशन हिमाचल प्रदेश के और जॉइंट सेक्रेटरी है पैरा ओलंपिक्स कमेटी ऑफ हिंदुस्तान के। एनर्जेटिक है और बहुत पॉजिटिव अप्रोच के साथ आगे चलते हैं। उनके साथ मिलके हमारी जो पैरा बैडमिंटन की जो हिमाचल की कमेटी है, मिस्टर ज्ञान ठाकुर है, राजेंद्र शर्मा है, विजय धौटा है, ये लोग सब बैडमिंटन प्लेयर रहे हैं। तो हम लोग क्या करते हैं कि पैरा के लिए कोई अलग कोचेज नहीं है हमारे।
जी।
स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया के या यूथ सर्विसेज स्पोर्ट्स के हिमाचल प्रदेश में शायद दस या आठ दस कोचेज है। उससे वो उतने प्लेयर्स को अपने एबल बॉडी के प्लेयर को ही पूरा टाइम नहीं दे पाते, हमारे प्लेयर को भी खिलाते हैं, परंतु इन बच्चों को हम खुद खिलाते हैं।
जी।
जैसे मैं खुद वर्ल्ड फेडरेशन बैडमिंटन का क्वालिफाई कोच हूँ, मैं इकलौता कोच हूँ जो world world federation of badminton से जो क्वालिफाई होके आया हूँ।
अच्छा। हिमाचल प्रदेश से?
तो मैं मैं खुद कोचिंग करवाता हूँ। शिवांग मेरे पास खेलता है जिसकी मैं बात कर रहा था। ऐसे ये जो हमारी सीनियर कमेटी के जो लोग हैं, ये दो इनके साथ मैंने फिक्स किया है कि आप पाँच पाँच प्लेयर चुनिए और इन पे काम करिए। हम ऐसे काम करते हैं। हमारी जो फेडरेशन और एसोसिएशन है ना, ललित ठाकुर खुद बच्चे खिलाते हैं।
अच्छा।
Joint secretary of Indian Olympics committee एथलेटिक्स के वो प्लेयर है, एथलेटिक्स के कोच है और वो सुबह और शाम डेली खुद कोचिंग करवाते हैं। तो आप ये समझ सकते हैं, दो से चार मतलब हमने क्लियर किया है, जो हम नेशनल प्लेयर और बड़े प्लेयर है, जो खेले हुए प्लेयर है, उनको कंडीशन है कि आपको पाँच प्लेयर खिलाने हैं।
जी, एक से दो, दो से चार।
आप तीन प्लेयर एबल बॉडी के खिलाइए, दो प्लेयर डिसेबल बॉडी के खिलाइए और रिजल्ट आएगा। अब आप समझ सकते हैं कि उनके क्या है कि हर एक प्लेयर को हमने फिक्स कर दिया है, कि क्राइटेरिया फिक्स कर दिया है, उसी से हमारा रिजल्ट आना शुरू हुआ है।
जी, तो आपने कहा कि आप पैरा बैडमिंटन के खिलाड़ियों को खुद खिलाते हैं, आपने खिलाड़ियों के नाम भी बताए, उन्हें सुविधाएँ क्या-क्या दे रहे हैं आप?
आप समझ सकते हैं कि उनके लिए आज बैडमिंटन में शटल, शटल कॉक सबसे मतलब गवर्नमेंट से हमें फंडिंग नहीं आती, मतलब ऑन रिकॉर्ड हम ये बता देते हैं, गवर्नमेंट से फंड एसोसिएशन को, एसोसिएशन को जो फंडिंग आती है वो ऊँट के मुंह में जीरा है।
अच्छा, एसोसिएशन अलग से।
हमारी एक टीम अगर कोई डिस्ट्रिक्ट खेलने के बाद अगर डिस्ट्रिक्ट एसोसिएशन को पचास हज़ार सरकार से कोई ग्रांट आती है तो उस ग्रांट में हमारी एक टीम नहीं जाती।
जी,
आपके माध्यम से ये कह रहा हूँ, हमारी एक टीम आप समझ सकते हैं बीस, बीस प्लेयर अगर मतलब शिमला से, शिमला की टीम को हमने धर्मशाला भेजना है तो आप उनका आना जाना और उनका रहना देखिए पाँच दिन वहाँ रहेंगे तो किस तरह से उनका पूरा होगा।
तो वो एसोसिएशन करती है।
वो एसोसिएशन मैनेज करते हैं और काफ़ी हद तक प्लेयर्स करते हैं, काफ़ी और कुछ लोग जो है, कुछ ऐसी संस्थाएं हैं जो हमें सपोर्ट कर रही है, उनका मैं कभी जैसे एस जी एन एल है वो हमें सपोर्ट करते हैं, वैसे कुछ लोग हमें बहुत सपोर्ट करते हैं जो प्लेयर्स के लिए कर रहे हैं, उनका हम कभी मतलब शुक्रिया अदा करते हैं दिल से।
जी। जी, हम धन्यवादी हैं उनके। और साथ ही आप अध्यापक रहे हैं, आप कोच रहे हैं, आप टीम मैनेजर रहे हैं, इस नाते आप हिमाचल के युवाओं को, हिमाचल के खिलाड़ियों को क्या संदेश देना चाहेंगे?
मैं सिर्फ इतना कहना चाहूँगा, डिसिप्लिन और डेडिकेशन से ना दुनिया का कोई भी काम किया जा सकता है। आप थ्री डी पे काम करिए, डिसिप्लिन रहिए, डिटर्मिनेशन रखिए, आप आगे बढ़ेंगे। स्पोर्ट्स के साथ साथ एजुकेशन एक ऐसा काम है, एजुकेशन में सबसे आसान काम दुनिया में एजुकेशन है।
जी,
लोग बोलते हैं एजुकेशन मुश्किल है, एजुकेशन सबसे आसान है। अगर आपको प्लेयर बनना है तो आपको मतलब सुबह चार बजे जाना है तो सुबह डेली चार बजे जाना पड़ेगा। आपको दस घंटे प्रैक्टिस करनी है तो दस घंटे प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। आपने देखा होगा फाइनल ओलंपिक्स में कि इस तरह से आपको मैं ये कह सकता हूँ कि आपको डिटर्मिनेशन और डेडिकेशन करनी चाहिए।
कि दिल में जज्बा रखिए, अनुशासन रखिए और आप सफल ज़रूर होंगे। बहुत बहुत धन्यवाद बलवंत जी, आप हमारे कार्यक्रम में आए और हमारे दर्शकों को इतनी महत्वपूर्ण जानकारी दी।
Thank you, धन्यवाद।
दर्शकों, जो पैरालंपिक्स होने जा रहे हैं उसके लिए हम अपने हिमाचल परिवार की ओर से, DD HIMACHAL परिवार की ओर से सभी खिलाड़ियों को बहुत बहुत शुभकामनाएं देते हैं। उम्मीद है आपको कार्यक्रम पसंद आया होगा। हम इसी तरह के कार्यक्रम आपके लिए लेकर आते रहेंगे। हम मिलेंगे आपसे अपने अगले कार्यक्रम में, तब तक के लिए नमस्कार।